नमस्काल दोस्तों कैसे हो दोस्तों मैं आता करता हूँ कि आप सब लोग ठेक होंगे दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुती मज़ेदा टॉपिक लेके आया हूँ जिसे जानना आपके लिए बहुत जरूरी है दोस्तो आज हम बात करेंगे पानी कब कितना और कैसे पीने है तो चलिए दोस्तो वीडियो को लाश्ट तक देखना ताकि आप अच्छे से समझ सको पानी कब कितना और कैसे पीने है दोस्तो डॉक्टरू और हेल्थ एक्सपर्ट के अनुसार रोजाना कम से कम 5-7 लीटर या 8-10 गिलास पानी पीना जरूरी होता है पानी कम पीने की वज़े से कई अन्नी बिमारियां आपके सरीर में जगह बना लेती है पोष्टिक आहारू से ज़्यादा जरूरी सरीर में पानी होना आश्यक है लेकिन दिन बर पानी कब और कितना पीना चाहिए जो जानना बहर जरूरी है दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सुबह उठने से लेकर रात को सोते समय पानी कब-कब जरूरी है दोस्तो आपका आधा पेट भोजन से एक चोथाई भाग पानी से और सेस पचिस फिसदी भाग हवा से भरा होना चाहिए पानी हमारे जीवन और सही स्वास्ते के लिए जरूरी है इसलिए पानी पीते समय यदि कुछ बातुक का ध्यान रख्यतों बिमारिया आपसे हमेशा दूर ही रहेंगी दोस्तों सुबह उठते ही पिए एक दो गिलास पानी सुबह उठते ही सबसे पहले एक से दो गिलास पानी पीना चाहिए इससे सरीर से सारी गंदिगी बाहर निकल जाती है त्वचा और फिर दोनु ही स्वस्त बने रहते हैं यदि राद को सोते वक्त पानी ताबे के बरतन में रखा जाए और सुबह उठने के बाद पानी पीने से और भी फाइदेमंदो होता है दोस्तो, खाना खाने से आदे घंटे पहले पानी पीना चाहिए खाना खाने से पहले यदि आप पानी पिएंगे तो आपको भूख कम लेगेगी जिससे मोटापा नहीं बढ़ेगा और साथ ही आपके आते भी ठीक से काम करेंगी खाने के तुरंत बाद या पहले पानी ना पिएंगे खाना खाने के एक घंटे बाद ही पानी पिएंगे तो खाना जल्दी हजम नहीं होगा दोस्तों अगर आपको खाते वक्त पानी पीने की आदत है तो उसको छोड़ दें अगर आपको खाना खाते वक्त भूख लगे तो पानी की जगए दही या रायता लें इससे आपके सरीर को ठंटक मिलेगी और खाना भी आराम से हजम होगा दोस्तों ठकान लगने पर जादे से जादा पानी पीएं अमारा दिमाग 75% पानी से भरा हुआ है अगर आप ठकान लगने पर पानी पीएंगे तो आपका दिमाग अच्छे से काम करेगा और आपका मन काम में भी पूरी तरह लगेगा दोस्तों अगर आप नहाने से पहले पानी पीएंगे तो इससे आपके सरीर को बहुत सारे फाइदे होंगे नहाने से पहले पानी पीने से बलड प्रेसर कम करने में सायता मिलती है यदि गर्म पानी का सावर ले रहे हों तो नहाने से पहले थंडा पानी पीने से बचें दोस्तो एक्सेसाइज से पहले और एक्सेसाइज के बाद पानी पीना भी बहुत ज़्यादा फाइदेमंद होता है यहाँ बहुत जरूरी है कि जब भी आप exercise करें तो उससे पहले पानी पी लें जिससे आपकी मानस्पेशियों को energy मिल सके पानी पीने से ठकान कम लगती है यदि आप पानी नहीं पीएंगे तो आप जल्द ठक जाएंगे दोस्तो कभी भी खड़े होकर पानी ना पीएंगे माना जाता है कि खड़े होकर पानी पीने से एक उम्र के बाद खुटनू का दर्द परिसान करने लगता है इसलिए ऐसे पानी पीने से बचना चाहिए दोस्तो बाहर के पानी से बचें असुद्ध पानी से लीवर और गुर्दू के रोप हो सकते हैं इन दोनों में इंफेक्शन हुआ तो इसका असर दिल पर भी पड़ता है तो दोस्तो पानी को जादे से जादा पियें और अपने स्वास्त को जादे से जादा बैतर बनाये किसी भी तरह की बिमारी होने से बज़े दोस्तो आज के लिए इतना ही आपको यूर वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं और प्लीज लाइक दियर सस्क्राइब करना ना भूले तक्यू पर वाचिंग बाई दोस्तो